देख रहे हैं जौनपुर एक्सप्रेस न्यूज़। अभी हम बदलापुर के तरफ से आ रहे हैं और उधर से आते समय रास्ते में हम अभी पहुंचे हुए हैं। ये है वाराणसी और सुल्तानपुर हाईवे। यहाँ पर मुख्यमंत्री योगी सरकार का बुलडोजर का कुछ अलग नीति है। यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरीके से यहाँ पर सांड घूम रहे हैं। बीच सड़कों पर गाय और सांड यहाँ पर घूम रहे हैं। और जबकि सरकारों द्वारा लागू किया गया है, कई नीतियाँ लागू की गई हैं सरकारों द्वारा पशुपालन के लिए अलग अलग गाय को रखने के लिए अलग अलग नीतियाँ जारी जाती की जाती है अलग अलग सिस्टम जारी किए जाते हैं, मगर इस पर कोई ध्यान देने वाला नहीं है। आप यहाँ पशुपालन का हिसाब किताब
यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरीके से सड़कों पर सांड घूम रहे हैं, किस तरीके से यहाँ पर कोई बोलने वाला करने वाला भी नहीं है। यह बदलापुर के हाईवे की बात कर रहे हैं, वाराणसी और जौनपुर का। यहाँ पर देख सकते हैं किस तरीके से सांड घूम रहे हैं। हालांकि हमारा आवाज़ कट गया था, मैं वॉइस डालकर इसमें आपको बताने का प्रयास कर रहा हूँ किस तरीके से जगह जगह गौशाला वगैरह खुला हुआ है। और आपको बता दें कि वाराणसी की तरफ से रोड आ रही है, पीछे की तरफ देख सकते हैं। और यहाँ पे जो जा रहे हैं वाराणसी की तरफ जा रहे हैं, आगे की तरफ सुल्तानपुर से, उस तरफ सुल्तानपुर से को तरफ गाड़ी जा रही है। और आगे की तरफ आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कैमरे में आपको साफ नज़र आओगा कि सड़कों पर किस तरीके से सांड खुले तरीके से घूम रहे हैं, जबकि कितने गायों के लिए कितना प्रबंधन किया गया है, सांड सड़कों के लिए, सड़कों पर सांड को रोकने के लिए प्रबंधन किया गया है, मगर इन ये कर्मचारी सुनने करने वाले नहीं हैं। चलिए हम आपको आगे की रिपोर्ट दिखाते हैं किस तरीके से होता है। हम सांड बात किस तरीके से करते हैं उसको हम आपको दिखाने का प्रयास कर रहे हैं। देखिए सांड से अभी हम पूछते हैं, कहिए क्या हाल चाल है। इतना कहते ही सांड भड़क जाता है, भागने का प्रयास करता है। फिर हम वाहन को रोकने का प्रयास करते हैं और फिर धीरे धीरे जाने के लिए कहते हैं। फिर उनसे सवाल करते हैं तो वो जवाब देते हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए। देख सकते हैं यहाँ पर जब हम सवाल जवाब कर रहे हैं और किस तरीके से सड़कों पर सांड घूम रहे हैं, जबकि इसके लिए गौशाला बनाया गया है, जगह जगह गौशाला बनाया गया है। इस वीडियो में आप साफ देख सकते हैं, हम लोगों से सवाल करते हुए नजर आए और उसके बाद हम इस सांड को हमने कोशिश किया कि भगाएं, यहाँ से भगा कर हटाने का प्रयास करें, परंतु ये सांड कहाँ मानने वाले हैं। सांड सांड ही होते हैं। आगे किस तरीके से भाग रहे हैं आप देख सकते हैं इस वीडियो में। हमने हमने लाख कोशिश की, हमारे लाख कोशिशों के बाद ये सांड नहीं माने। फिर देखते हैं देखते हैं आप किस तरीके से हम दौड़ते हुए यहाँ नज़र आ रहे हैं। सांड सांडों को एक तरफ से बटोर कर हटाने का प्रयास कर रहे हैं। हमने सोचा कि सांड को उस तरफ घुमा कर रखूं, लेकिन सांड माना नहीं, दोनों तरफ भागने लग गया।
जब दोनों तरफ सांड भागने लग गया तो मैं सड़क के एक तरफ हो गया, एक तरफ होकर सांड को हटाने का प्रयास कर रहा हूं और दूसरी तरफ यहीं पर मैं बताने का प्रयास कर रहा हूं कि आप लोग रुकिए, सांड इस समय सड़कों पर घूम रहे हैं, दुर्घटना हो सकता है। लोगों को मैं राय बात दे रहा हूं, लोगों को बताने का प्रयास कर रहा हूं जिससे लोग रुके, एक्सीडेंट दुर्घटना ना हो यहाँ पर। और देख सकते हैं और हमारे कैमरामैन साहब काफ़ी दूर हो चुके थे और वॉइस रिकॉर्ड है रुक रुक गई थी बीच में। अब इसको हम बताने का प्रयास कर रहे हैं किस तरीके से हम सांड को काफ़ी दूर तक दौड़ाते हुए ले गए ताकि ये हट जाए, लेकिन सांड कहाँ मानने वाले थे। और ये सांड सांड ही होते हैं। आज मुझे पता चला यहाँ पर देख सकते हैं किस तरीके से सांड को भगाने का प्रयास किया, सारे सांड सीधा सीधा सड़कों पर भागने लग गए। थोड़ा सा मुझे डर ये लगने लग गया कि अब ये दोनों तरफ सड़कों पर भागेंगे, दुर्घटना होने लग जाएगी। तो मैं एक तरफ जब देख लिया सड़क के किनारे से वो चलने लग गए तो मैं थोड़ा सा हट गया, लेकिन आगे देख सकते हैं किस तरीके से आगे भी सांड घूम रहा है। और यहाँ पर हमारी आवाज़ जो होती है कट जाती है, डिस्कनेक्ट हो जाती है, काफ़ी देर से शुरू में ही हमारी आवाज़ कट जाती है। यहाँ पर देख सकते हैं किस तरीके से हम आपको दिखा रहे हैं। यहाँ पर ये सड़क जो सामने जिस तरफ हम इस तरफ इशारा कर रहे हैं, ये वाराणसी की तरफ से जाता हुआ और सुल्तानपुर तरफ जा रहा है रोड। जो सामने की तरफ हम दिखा रहे हैं किस तरीके से सुल्तानपुर तरफ ये सांड जा रहा है। और जगह जगह कितना गौशाला बनाया गया है, लेकिन गौशाला के लोग क्या इस सांड को पकड़ कर अपने पास रखेंगे? नहीं, वो कभी नहीं रखेंगे। सोचेंगे इतना मेहनत कौन करने वाला है। फिलहाल ऐसे ही कितने सरकारी कर्मचारी हैं जो काम करने से फितरते हैं। इस चीज़ को आप देख सकते हैं। हम सुल्तानपुर की तरफ इशारा कर रहे हैं कि सुल्तानपुर की तरफ ये सारे सांड जा रहे हैं और हम आवाज़ से जोर आवाज़ के साथ चिल्लाते हुए जा रहे हैं कि किस तरीके से सांडों का ये हाल है सड़कों पर। इस वजह से दुर्घटना कितना तेज़ी से होता है वो आप देख सकते हैं। हमारी आवाज़ रिकॉर्ड वॉइस जो थी कट गई थी। यहाँ पर हम आपको बताने का प्रयास कर रहे हैं किस तरीके से पूरे सड़कों पर सांडों का तांडव मचा हुआ है। सांड किस तरीके से सड़क पर तांडव करते हुए नजर आए, हमने आपको दिखाया किस तरीके से सांड पूरी तरीके से तांडव करते हैं। ऐसे किसी भी किसी का भी परिवार इस दुर्घटना में ऐसे शामिल हो जाता है। ऐसे सड़क पर चल रहे होते हैं, अचानक सांड आता है, लोग इसमें दुर्घटनाग्रस्त हो जाते हैं। और मैं चिल्ला चिल्ला कर यही कहना चाहता हूं कि आ, कोई काम करने के लिए राज़ी नहीं, कोई सुनने के लिए राज़ी नहीं है। अगर सांड ऐसे सड़कों पर घूमेंगे, लोगों के परिवार को, कहीं माँ विधवा होगी, कहीं बहन विधवा होगा, कहीं भाई का मौत हो जाएगा, कई सारे सिस्टम यहाँ पर देखने को मिलेंगे। कितने परिवारों को निर्धन करके यह छोड़ेंगे। और यह हम लोगों की गलती है क्या, क्योंकि हम लोग इस पर बोलते नहीं हैं, सुनने कहने वाले नहीं हैं, बताने वाले नहीं हैं। यहाँ पर हमने किसी से सवाल करने का प्रयास नहीं किया है, सिर्फ हम सड़क पर यही दिखाने का प्रयास कर रहे हैं सड़कों पर किस तरीके से सांड घूम रहे हैं। सरकारें इसके लिए पैसा इतना मोटा मोटा देती है, परंतु कोई सुनने वाला करने वाला यहाँ पर नहीं है। यहाँ पर देख सकते हैं एक ढाबा है, यहाँ पर सामने लोकेशन भी देख सकते हैं, नीरज रेस्टोरेंट करके है। यहाँ पर उसी के पास का दृश्य है, बदलापुर और वाराणसी हाईवे का यह दृश्य है। यहाँ पर दिखा दिखा रहे हैं हम आपको। यहाँ पर काफ़ी लोग हैं, यहाँ पर ये देख रहे हैं किस तरीके से यह पत्रकार सांडों को सांडों को दौड़ा कर हटाने का प्रयास कर रहा है, मगर सांड मानने को तैयार नहीं है। और काफ़ी लोग हमसे वहाँ पर मिले और बोले कि भैया कौन सा चैनल है, क्या है। मैंने बताया भी, लेकिन बात यही है कि समस्या यह है, समस्या का समाधान होना चाहिए। लोगों के साथ ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि लोगों का परिवार बाइक से आ रहा है, जा रहा है, अचानक सांड बीच में आ जाएगा, अचानक कार के बीच में सांड आ जाएगा तो दुर्घटनाग्रस्त हो जाएगा सांड। और सांड भी होगा, उसके बाद जो वाहन होगा वो भी होगा, काफ़ी सारी चोटें लग सकती है लोगों को। सरकार को के कर्मचारियों को यह चाहिए कि इस पर ध्यान दें, सांडों को पकड़ा पकड़ने का प्रयोजन किया जाए। यहाँ आरिफ के जानवरों को पकड़ने के लिए है, जितने लोग जानवर रखे हुए हैं उनको जिलाने के लिए वन विभाग के लोग उठा ले जाते हैं, पशुपालन के विभाग के लोग उठा ले जाते हैं, केस कर देते हैं। मगर यहाँ पशुपालन विभाग कर क्या रहा है? कहीं न कहीं पशुपालन विभाग की लापरवाही है। इस वीडियो में हमने साफ बताने का प्रयास किया है किस तरीके से पशुपालन विभाग काम करता है। सड़कों पर वह आप देख सकते हैं किस तरीके से सड़कों पर पूरा चारों तरफ सांड ही सांड घूमता है। इस बारे में आप लोगों की क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हमारा प्रयास कैसा लगा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। समाज ऐसे ही सब लोग देखते रहते हैं, हमने कोशिश किया है इस पे बदलाव हो ताकि सुधार हो समाज में, ताकि बदलाव हो, सुधार हो। बस हमारा यही राय। फिलहाल देखते रहें Jaunpur express news, Manish Kumar Dubey के साथ। जय हिंद, जय भारत।